मुझे ऐसे लगता है कि एक जो लड़की की जर्नी है ना, वो हमेशा लड़कों से three to four times difficult है, क्योंकि जिस नज़रिए से देखा जाता है तो ये अच्छी चीज़ है बुरी चीज़ है मुझे नहीं, उस पर मैं कमेंट नहीं कर रहा, बट मुझे ऐसे लगता है कि लड़कियों को एक डिफरेंट तरीके से देखा जाता है कि नहीं, लड़के ऊपर रहेंगे, लड़कियां नीचे रहेंगी। उस सारी बेड़ियों को तोड़ के एक इतना बड़ा मुकाम हासिल करना जो कि किसी भी इंडिविजुअल ने मुझे नहीं लगता इंडिया में अभी तक किया है इन दिस सफियर, तो वो वो चीज़ हासिल करनी, आ, क्या motivation थी आपको एज ए फीमेल, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और आपने उसको ओवरकम कैसे किया?
जैसा आपने कहा एग्जैक्टली, आप स्पेशली जब ऐसे फील्ड में होते हैं जो पुरुष प्रधान ही फील्ड रहा है हमेशा से, अगर वहाँ महिलाएं रही भी है तो बहुत कम रही है। तो एक तो इस फील्ड में जाना ही आपको पहले से समझा देता है कि चैलेंजेस तो आएंगे। तो मेरा ये अपने आप को आ, मनवा लेना कि ये इजी नहीं होगा, मेरा फर्स्ट स्टेप था कि ये इजी नहीं होगा, आपको फाइट करनी पड़ेगी, आपको लड़ना होगा, आपको रोकने की कोशिश की जाएगी। पर उस वक्त मैं कहती हूँ कि उस वक्त पेरेंट्स एक बहुत बड़ा रोल निभाते हैं। तो मेरे पेरेंट्स जो दीवार बन के मेरे लिए खड़े थे, मेरे सामने कभी नहीं कहूँगी पर मेरे पीछे, क्योंकि सामने रहेंगे तो मैं मैंने फिर वही बात की कि आप गलतियां नहीं करने दे रहे हो, आपने तो एक शील्ड बना ली कि बच्चे को कुछ होना ही नहीं चाहिए।
जी, बिल्कुल,
नहीं, वो पीछे थे कि अगर गिरी तो हम संभालने के लिए है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हम गिरने से पहले ही पकड़ लेंगे, गिरना तो पड़ेगा। तो ये भी मुझे बताना उनका एक तरीका था मुझे मोटिवेट करने का कि प्रॉब्लम्स आएगी बेटा, लोग तुमको हर वक्त सही नहीं समझेंगे, तुम हर वक्त सही नहीं होगी, तो तुमको कई बार अपनी गलतियां भी माननी पड़ेगी, तुमको इस फील्ड को समझना पड़ेगा, बस रुकना नहीं है, ये याद रखना। तो ये मेरे अंदर हमेशा रहा कि नो मैटर what, आप मुझे रोकने की कोशिश कर रहे हैं, आप जैसे हम कहते भी आजकल के व्यासपीठ पे लड़कियों को नहीं बैठना चाहिए, पर मुझे ऐसा लगता है कि क्यों नहीं बैठना चाहिए।
क्या बात जी
अगर वो कुछ पढ़ रही है, अगर वो कुछ करने के काबिल है तो क्यों नहीं? एक बेसिक रीज़न तो आप मुझे दीजिए।
जी,
भगवान ने तो, मैं नहीं मानती भगवान ने कोई भेदभाव किया किया होता तो बारिश मर्दों पे ज़्यादा होती, सनलाइट मर्दों पे ज़्यादा होती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
कभी भी नहीं जी, जी, जी,
उन्होंने दोनों को एकदम इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दी है।
हंड्रेड परसेंट, हाँ जी, हाँ,
तो अगर उन्होंने नहीं रोका तो फिर उन्हीं के काम में मुझे कोई और कैसे रोक सकता है? तो ये आई थिंक एक motivation है। और पता नहीं, आप, मुझे ऐसा लगता है जब आप कुछ ऐसा करें ना जिससे आप प्यार करते हैं, आप खुद ही नहीं रुकते कि मुझे तो ये करना है, देखा जाएगा जो होगा।
जी, जी, सो।
ये motivation था कि, और फिर प्रॉब्लम्स आई, आपने सहा, समझा, कई बार आप लड़े, कई बार आप चुप भी हो गए कि ठीक है इस वक्त मेरा पीछे हट जाना शायद ज़्यादा बेहतर है मेरे लिए, ताकि मैं जब नेक्स्ट टाइम आगे बढ़ूँ तो चार कदम ज़्यादा ले पाऊँ। तो ये चीज़ें थोड़ा सा टेक्निकली समझ के किया और भगवान ने साथ दिया।